आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कॉमर्स स्टूडेंट के बारे में। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अगर किसी स्टूडेंट ने कॉमर्स से क्लास ट्वेल्थ पास किया है तो क्लास ट्वेल्थ के बाद उसके पास क्या-क्या ऑप्शन है। जिस तरीके से टेंथ के बाद आगे की स्ट्रीम चुनना मुश्किल होता है, उसी तरीके से क्लास ट्वेल्थ पास करने के बाद भी स्टूडेंट के सामने बहुत बड़ी चुनौती होती है कि अब आगे क्या किया जाए, किस फील्ड में जाया जाए। क्योंकि दोस्तों आप जिस फील्ड में कदम रखोगे उसी अकॉर्डिंग आपको अपना करियर डिसाइड होगा और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आप सोच समझ कर किसी भी फील्ड में जाएं जिससे आपका करियर बेटर हो सकता है और आपका फ्यूचर भी सेफ हो। अलग-अलग लोग अलग-अलग आपको सलाह देते हैं जिससे आपकी कन्फ्यूजन और बढ़ जाती है। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे कोर्सेज के बारे में बताऊंगा जिससे अगर आप कर लेते हो तो आपका फ्यूचर बहुत अच्छा हो सकता है। उसके साथ साथ अगर आपको आगे पढ़ाई नहीं करनी है, आप चाहते हैं कि क्लास ट्वेल्व पास करने के बाद ही आपको सरकारी जॉब मिलनी चाहिए, तो आपके पास क्या-क्या ऑप्शन है इस बारे में भी हम लोग बात करेंगे। आगे कोर्सेज के बारे में भी हम जानेंगे कि कौन-कौन से कोर्सेज आप कर सकते हैं और आगे नौकरी के भी बारे में हम जानेंगे कि आपके पास क्या-क्या ऑप्शन है अगर आपको एक government job चाहिए 12th Commerce के बाद। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं ayush arena यूट्यूब चैनल। तो चलिए अब हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं जॉब्स ऑप्शन के बारे में कि अगर आपको क्लास ट्वेल्व पास करने के बाद जल्दी से जल्दी जॉब चाहिए तो आप कौन-कौन से सरकारी जॉब कर सकते हैं और आपके पास क्या-क्या ऑप्शन है। देखो दोस्तों, अगर आपको पुलिस में जाना है तो दोस्तों आप क्लास ट्वेल्व पास करने के बाद पुलिस कांस्टेबल बन सकते हैं। जी हाँ, मैं सिर्फ क्लास ट्वेल्व पास करने के बाद वाला ही ऑप्शन आपको बताऊंगा। आप पुलिस कांस्टेबल बन सकते हो। आप जिस भी राज्य में हो वहाँ पे पुलिस कांस्टेबल की भर्ती निकलती रहती है, आप उसकी तैयारी कीजिए, उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन कीजिए, उसके अकॉर्डिंग अपनी रनिंग वगैरह सब आप मेंटेन करके रखिए। जब भी वैकेंसी आप उसमें अप्लाई कीजिए। अगर आपकी तैयारी अच्छी रहेगी, आपका सब तरीके से आप पूरी तरीके से खुद को प्रिपेयर किए रहेंगे तो दोस्तों आपका पहली बार में ही सिलेक्शन हो जाएगा। तो अगर आपको पुलिस में जाना है तो आप यहाँ से शुरुआत कर सकते हैं। उसके अलावा एक और बहुत अच्छा career option है जिसमें आपको बहुत सारे जॉब अपॉर्चुनिटीज भी मिलेगी। इस जॉब में आपको बहुत ज़्यादा आराम भी है और सैलरी भी बहुत अच्छी मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ S S C C H S L का। एसएससी की तरफ से बहुत सारी वैकेंसी निकलती रहती है, लेकिन क्लास ट्वेल्व पास करने के बाद स्टूडेंट अगर जॉब करना चाहे तो उनके लिए एसएससी सीएचएसएल की वैकेंसी आती है। एसएससी सीएचएसएल के ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाई है, वो वीडियो आप जरूर देखिएगा। उसमें आपको सब कुछ एग्जाम पैटर्न वगैरह के बारे में बताया है, तो वो वीडियो के लिए बहुत अच्छा हो सकता है। और एसएससी की तरफ से एक टेंथ बाद भी आपको वैकेंसी निकलती है एसएससी एमटीएस की, तो आप एसएससी सीएचएसएल के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो, आप एसएससी एमटीएस के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। दोनों सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है, इसमें आपको बहुत अच्छी सैलरी भी मिलती है। उसके अलावा आपका इंटरेस्ट है रेलवे में जॉब करने का, तो दोस्तों आप रेलवे में भी जॉब कर सकते हो क्लास ट्वेल्व पास करने के बाद। अगर आपने कॉमर्स स्ट्रीम से क्लास ट्वेल्व पास की है और आप चाहते हो रेलवे में जॉब करने का, तो रेलवे की तरफ से, आरआरबी की तरफ से बहुत सारी वैकेंसीज टाइम टू टाइम निकलती रहती है।
उसमें आप अप्लाई कीजिए। आप अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग जो भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहे उसके लिए आपको एक एग्जाम देना होगा। अगर आपने एग्जाम वगैरह क्लियर कर लिया, आपका सब कुछ अच्छे तरीके से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन वगैरह हो गया, तो दोस्तों आपकी रेलवे में जॉब लग जाएगी। और इसमें टाइम टू टाइम आप चाहे तो एक बार जॉब लग जाने के बाद आप इसमें एग्जाम दे के इसमें प्रमोशन भी कर सकते हो। आपका खुद भी प्रमोशन हो सकता है पाँच साल बाद, लेकिन अगर आप जल्दी प्रमोशन चाहते हो तो आप इसी में एग्जाम दीजिए, उसमें आपको कुछ प्रेफरेंस मिलेगी और आप और जल्दी से आप प्रमोशन ले सकते हो। अगर आपको ताम झाम नौकरियों में ज़्यादा नहीं चाहिए, आप चाहते हैं रिलैक्स भाई जाओ ऑफिस, ऑफिस से घर आओ बिना किसी टेंशन के, तो दोस्तों आपके लिए जॉब हो सकती है बैंक क्लर्क की। जी हाँ दोस्तों, बैंक क्लर्क की आप जॉब कर सकते हो क्लास ट्वेल्व पास करने के बाद ही। आप इसके लिए भी आपको वैकेंसी निकलती रहती है, आपको एसबीआई की तरफ से, आईबीपीएस की तरफ से कई सारी वैकेंसी आती रहती है। तो दोस्तों अगर आप क्लर्क बनना चाहते हो तो आपको इसमें एग्जाम देना पड़ेगा। आप एग्जाम क्लियर करके आप आसानी से बैंक क्लर्क बन सकते हो। इसमें आपको सैलरी बहुत अच्छी होती है, इसमें आपकी सैलरी 25 से अट्ठाईस हज़ार रुपये के बीच हो सकती है। और उसके अलावा और भी जो सुविधाएं आपको मिलती है government job में वो तो मिलेंगी ही। उसके बाद अगर आपका इंटरेस्ट है सेना में जाने का, देश की सेवा करने का, तो दोस्तों आप डिफेंस में जा सकते हैं। जी हाँ, बहुत सारे लोगों के मन में ये डाउट होता है कि कॉमर्स स्टूडेंट डिफेंस में नहीं जा सकते, वो आर्मी में, नेवी में, एयरफोर्स में नहीं जा सकते। लेकिन दोस्तों ये बिल्कुल गलत धारणा है। आप चाहे तो आप आर्मी में भी जा सकते हो, आप चाहे तो आप नेवी में भी जा सकते हो, आप चाहे तो एयरफोर्स में भी जा सकते हो। एयरफोर्स में दो कैटेगरी होती है या फिर नेवी में भी दो कैटेगरी होती है, एक टेक्निकल एक नॉन टेक्निकल। तो आप नॉन टेक्निकल डिपार्टमेंट में दोस्तों चाहे आप कॉमर्स स्ट्रीम के स्टूडेंट हो चाहे आर्ट्स स्ट्रीम के स्टूडेंट हो, आप नॉन टेक्निकल डिपार्टमेंट में जा सकते हो। और अगर आपको आर्मी में जाना है तो ट्वेल्थ के बाद आप एनडीए का एग्जाम देके डायरेक्ट ऑफिसर लेवल के पोस्ट पे आप जॉब पा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप एनडीए का एग्जाम दीजिए। एनडीए के ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाई है तो वो भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। बहुत सारी वीडियोज ऑलरेडी बनाई तो सभी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, एक बार आप डिस्क्रिप्शन को जरूर से चेक कीजिएगा। तो दोस्तों हम लोगों ने इतनी सारी बातें की। सबसे पहले मैं आपको एक बार रिपीट कर देता हूँ जल्दी से। देखो, आप SSC CHSL के थ्रू गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों आप पुलिस कांस्टेबल बन सकते हो, आप बैंक क्लर्क बन सकते हो। उसके अलावा आप चाहो तो आप एनडीए के थ्रू आर्मी में जा सकते हो, आप नेवी में जा सकते हो, आप एयरफोर्स में जा सकते हो और आप रेलवे में जा सकते हो। तो इतने सारे ऑप्शन हैं आपके पास। सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि आप किस फील्ड में जॉब करना चाहते हो। सबसे पहले अपना इंटरेस्ट देखिए, उसके अकॉर्डिंग तैयारी में आप लग जाइए। बिना थोड़ा सा भी टाइम गवाए आप तैयारी में लग जाइए। जिस फील्ड में आपको जाना है, मान लीजिए कि आपको रेलवे में जाना है, आपको बैंक क्लर्क बनना है, तो उसका प्रीवियस ईयर पेपर लाइए, देखिए पैटर्न क्या है क्वेश्चन पेपर का, किस तरीके का लेवल है, किस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया, समझने की कोशिश की और प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए। क्योंकि जितनी जल्दी आप अपनी तैयारी कर लेंगे उतनी जल्दी आपकी जॉब लग जाएगी।
तो ये तो बात होगी जॉब ऑप्शन की। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि 12th के बाद अगर आपको आगे पढ़ाई करनी है तो आपके लिए कौन-कौन सा Career option बेटर हो सकता है, आपको कौन-कौन सा कोशिश करना चाहिए जिसमें आपका फ्यूचर बेटर हो सकता है, इस बारे में अब हम लोग जानने वाले हैं। जिस तरह हर एक मैथ से पढ़ाई करने वाला स्टूडेंट सोचते हैं कि वो आगे जाके इंजीनियरिंग करेगा, बायो स्टूडेंट सोचते हैं कि वो आगे जाके डॉक्टर बनेंगे, उसी तरीके से जो भी स्टूडेंट कॉमर्स से पढ़ाई करते हैं उनकी सोच कहीं ना कहीं होती है कि उन्हें आगे जाके सीए बनना है, यानी कि चार्टेड अकाउंटेंट बनना है। तो दोस्तों एक बहुत अच्छा Career option है, इसमें तो कोई दो राय है नहीं। अगर आप एक चार्टेड अकाउंटेंट बन जाते, आप एक सीए बन जाते तो आपका करियर बहुत ज़्यादा आगे बढ़ सकता है और आप फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्टेबल हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों आपको तो पता होगा ना कि इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत होती है। अगर आप मेहनत करने को तैयार हैं तो दोस्तों आपको सीए बनने से कोई नहीं रोक सकता। आपको इसके लिए एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। सीए के ऊपर ऑलरेडी वीडियो है तो आप देख सकते हैं। लेकिन सीए के अलावा और भी बहुत सारे Career option मैंने आपके लिए लेके आया हूँ। ज़रूरी तो नहीं है कि सब लोग सीए ही बनेंगे, सब लोग उतना पढ़ाई कर ही पाएंगे, सब लोग उतना अफोर्ड कर ही पाएंगे। इसीलिए मैंने आपके लिए कुछ बेहतरीन और Career option लेके आया जिससे अगर आप कर लेते हो तो कोर्स करने के बाद अगर आप अच्छे तरीके से सब कुछ करते हो तो आपकी जॉब लग जाएगी, आपका करियर बहुत अच्छा हो सकता है। तो देखिए, अगर आपने कॉमर्स से 12th पास किया तो दोस्तों उसके बाद आप बीकॉम कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, नॉर्मली जो भी स्टूडेंट कॉमर्स से पढ़ाई करते हैं वो आगे जाके बीकॉम करते हैं। बीकॉम जो 3 साल का कोर्स होता है, ये एक यूजी डिग्री होता है। अगर आप 3 साल का ये कोर्स कर लेते हो तो दोस्तों आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाएगा। और अगर आपको आगे कुछ करना है तो ग्रेजुएशन तक तो आपको पढ़ाई करनी ही चाहिए। आप सिंपल बीकॉम भी कर सकते हो, आप चाहो तो आप बीकॉम ऑनर्स भी कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों अगर आपको बीकॉम करने में इंटरेस्ट नहीं है, बहुत सारे स्टूडेंट के साथ ऐसा होता है कि वो कॉमर्स तो ले लेते हैं 10th के बाद, उन्हें उतनी समझ नहीं होती, लेकिन जब कॉमर्स ले लेते हैं तो जो कॉमर्स के सब्जेक्ट होते हैं उन्हें वो टफ लगते हैं। जो अकाउंट्स होते हैं या फिर जो और बिजनेस स्टडीज जो सब्जेक्ट्स होते हैं उनको वो टफ लगते हैं और वो चाहते हैं कि अब वो कॉमर्स नहीं ले। तो दोस्तों अगर आप 12th Commerce के बाद ग्रेजुएशन करना चाहो तो आप आर्ट्स से अपनी ग्रेजुएशन कर सकते हो। जी हाँ, यानी कि आप बीए ले सकते हो। बीए यानी कि बैचलर ऑफ आर्ट्स। बहुत सारे स्टूडेंट को लगता है कि जो कॉमर्स से 12th पास किए वो बीए नहीं कर सकते, लेकिन ऐसा नहीं, आप चाहो तो बीए कर सकते हो। इसका एक ये भी फ़ायदा है कि जब आप कॉमर्स से पढ़ाई करते हो क्लास 12 में तो आपके जो इकोनॉमिक सब्जेक्ट होते हैं और जो आपकी सब्जेक्ट इंग्लिश होती है, इसी सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन बना के आप अपना बीए कर सकते हो, बीए का कोर्स कर सकते हो। इस तरीके से आपका जो आपने इकोनॉमिक्स पढ़ी है वो भी आपका यूज हो जाएगा। अगर आपका इंटरेस्ट इंग्लिश में तो आप वो भी सब्जेक्ट का एक अच्छा कॉम्बिनेशन बना के आप अपनी ग्रेजुएशन कर सकते हो और इन सब्जेक्ट से आप आगे जाके बहुत कुछ कर सकते हो। तो ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है उन स्टूडेंट के लिए जो कि कॉमर्स में आगे जाके पढ़ाई नहीं करना चाहते। उसके अलावा दोस्तों अगर आपका इंटरेस्ट बिजनेस में है तो आप बीबीए कर सकते हो। बीबीए यानी कि बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। लेकिन दोस्तों अगर आप बीबीए कर रहे हो तो आप एमबीए अगर कर लेते हो उसके बाद तो वो आपके लिए ज़्यादा बेटर हो सकता है, क्योंकि अगर आप सिर्फ बीबीए का कोर्स कर लेते हो और उसके बाद आप आगे पढ़ाई नहीं करते हो तो शायद ये आपके लिए उतना बेनिफिशियल ना हो। लेकिन बीबीए करने के बाद आप एमबीए का कोर्स कर लेते हो तो इससे आपको बहुत अच्छी जॉब भी मिल सकती है और आपकी सैलरी भी बहुत अच्छी होगी। उसके अलावा दोस्तों एक और बेहतरीन Career option है, अगर आपका इंटरेस्ट लॉ में है, आप लॉयर बनना चाहते हैं, आप जज बनना चाहते हैं, तो आप 12th Commerce के बाद आप एलएलबी का कोर्स कर सकते हैं। जी हाँ, एलएलबी का इंटीग्रेटेड कोर्स आता है जिसे आप डायरेक्ट 12th के बाद कर सकते हैं। आप बीए एलएलबी कर सकते हैं, आप बीकॉम एलएलबी कर सकते हैं। ये 5 साल का कोर्स होता है। अगर आपको इस फील्ड में अपना करियर बनाना है, आप लॉयर बनना चाहते हैं, वकील बनना चाहते हैं, फिर आप आगे जाके जज बनने की सोच रहे हैं, तो एलएलबी का कोर्स आपके लिए बेहतर ऑप्शन हो सकता है। उसके अलावा आपका इंटरेस्ट टीचिंग में है, आप टीचर बनना चाहते हैं, तो दोस्तों आप तो 12th के बाद आप ग्रेजुएशन कर लीजिए, किसी भी फील्ड से बीए बीकॉम किसी भी स्ट्रीम से आप ग्रेजुएशन कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आप बीएड का कोर्स कर लीजिए। जी हाँ, ग्रेजुएशन के बाद आप बीएड का कोर्स कर लेते हो तो आप आगे जाके टीचर बन सकते हो। आप डायरेक्ट 12th के बाद भी बीएड का कोर्स कर सकते हो, लेकिन ये कोर्स अभी सभी कॉलेज में उपलब्ध नहीं है। इसके अलावा और भी कई ऐसे ऑप्शन है जिसमें आपका करियर बहुत अच्छा हो सकता है। अगर आप चाहते हो आप कुछ अलग करो, कुछ हट के करो, तो दोस्तों आपके पास होटल मैनेजमेंट का एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, आप बीएचएम का कोर्स कर सकते हैं, यानी कि होटल मैनेजमेंट का कोर्स कर सकते हो। ये भी एक यूजी कोर्स है, इसमें भी अच्छा Career option हो सकता है आपका। अगर आप अच्छे कॉलेज से ये कोर्स करते हो तो उसके बाद आपका फ्यूचर बेटर हो सकता है। उसके अलावा आप चाहो तो आप बीसीए का कोर्स कर सकते हो। जी हाँ, बहुत सारे लोगों के मन में डाउट होता है कि जो Commerce स्टूडेंट है वो बीसीए का कोर्स नहीं कर सकते, लेकिन ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। आप चाहो तो आप बीसीए का कोर्स कर सकते हो। अगर आपके मैथ्स है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आपके मैथ्स नहीं है तब भी आप बीसीए का कोर्स आसानी से कर सकते हो। अगर आपका इंटरेस्ट सॉफ्टवेयर में है, आपका इंटरेस्ट प्रोग्रामिंग में है, आप आगे जाके वेब डिजाइनर बनना चाहते हो, वेब डेवलपमेंट करना चाहते हो, आप सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करना चाहते हो, तो बीसीए का कोर्स आपके लिए अच्छा हो सकता है। आप बीसीए कर लीजिए, उसके बाद आप एमसीए कर लीजिए, उसके बाद आपकी बहुत अच्छी जॉब लग सकती है, या फिर आप चाहे तो आप खुद का अपना काम भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका इंटरेस्ट आर्ट में है, आपको ड्राइंग वगैरह, आपको पेंटिंग वगैरह अच्छा लगता है, तो दोस्तों आप बीएफए का कोर्स कर सकते हो। बीएफए यानी कि बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स। इसमें भी आजकल डिमांड इसकी अच्छी हो गई है। अगर आप अच्छी तरीके से चीज़ें जानते हो, अच्छी तरीके से चीज़ों को प्रेजेंट कर सकते हो, तो आपका करियर इसमें भी अच्छा हो सकता है। उसके अलावा दोस्तों अगर आपका इंटरेस्ट मीडिया में है, आप न्यूज़ एंकर बनना चाहते हैं, न्यूज़ रिपोर्टर बनना चाहते हैं, तो दोस्तों आपको मास कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म का कोर्स करना चाहिए। इसकी डिमांड हमेशा बनी रहती है। ये टोटली डिपेंड करता है आपकी स्किल्स के ऊपर। इसमें नेम, फेम, पैसा सब कुछ है। अगर आप अच्छी तरीके से कर लेते हो ये कोर्स, अगर आप अच्छी तरीके से अच्छे कॉलेज से कर लेते हो तो आपका करियर बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो सकता है।
इस तरीके से आप अपना करियर किसी भी फील्ड में बना सकते हो। सबसे पहले आपको डिसाइड करना होगा कि आपको किस फील्ड में जाना है, किस फील्ड में आपका इंटरेस्ट है, उस अकॉर्डिंग आपको कोर्स करना होगा। एक और मैंने वीडियो बनाई है जिसमें मैंने आपको बताया कि आप सीधे टेंथ के बाद या फिर ट्वेल्थ के बाद किस तरीके से जॉब करके, किस तरीके से कोई भी एक कोर्स करके, डिप्लोमा कोर्स करके आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। पचास हज़ार से एक लाख रुपए तक भी कमा सकते हो पर मंथ, वो भी घर बैठे। वो वीडियो आप देखिए जरूर, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन दे दूंगा, वो वीडियो के लिए बहुत अच्छी हो सकती है। तो दोस्तों कहने का मतलब है कि संभावनाओं की कमी नहीं है, अपॉर्चुनिटीज़ की कमी बिल्कुल भी नहीं है, बस कमी है तो आपके अंदर टैलेंट की। आप किसी भी एक टैलेंट को पकड़े, आप किसी भी एक फील्ड में एक्सपर्ट हो जाए, उसके बाद देखिए सक्सेस आपको ज़रूर मिलेगी। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी, आपको आइडिया मिला होगा कि आप क्या क्या कर सकते हैं, आपको क्या ऑप्शन है। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आप किस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहोगे या फिर सबसे अच्छा ऑप्शन आपको क्या लगा, या फिर आप किस ऑप्शन के बारे में डिटेल वीडियो चाहते हैं तो मैं उसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बना दूंगा, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो दोस्तों आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए।